नमस्कार साथियों, सुरेन हिंदी क्लास में आज हम पढ़ते हैं माटी की मूरतें रचना। रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है माटी की मूरतें। ये 1946 में प्रकाशित हुई थी, UGC NET की दसवीं इकाई में शामिल है। और हमारा उद्देश्य माटी की मूरतें यानी रचना को पढ़ना ही है कि रचना में क्या लिखा हुआ है। रचनाकार के पढ़ने के लिए बहुत से सी सामग्री है, hindi sahitya ka itihas में भी आता है, वैसे भी हम कहीं भी सर्च करके इसको पढ़ सकते हैं। माटी की मूरतें जो रचना शामिल की गई है उसमें क्या लिखा हुआ है वो हम पढ़ते हैं। तो माटी की मूरतें 1946 में प्रकाशित एक रेखाचित्र संग्रह है जिसमें बारह रेखाचित्र शामिल हैं। बारह रेखाचित्र कौन कौन से हैं, प्रश्न इन इसमें यह आ सकता है कि निम्न में से कौन सा रेखाचित्र उसमें नहीं है। तो पहला है रजिया, रजिया, बलदेव सिंह, सूरज भैया, मंगर, रूपा की आजी, देव, बालगोबिन भक्त, भोजी, परमेश्वर, बज्जू मामा, सुभान खान और बुधिया। ये बारह रेखाचित्र संग्रह जो है वो इसमें है। यानी माटी की मूर्तें रचना के अंदर जो है वो रामवृक्ष बेनीपुरी के ये बारह रेखाचित्र शामिल हैं। पुस्तक की भूमिका में लेखक ने लिखा है कि जब कभी आप गांव की ओर निकलें, जब कभी आप गांव की ओर निकलें, आपने देखा होगा किसी बड़ या पीपल के पेड़ के नीचे चबूतरे पर कुछ मूर्तें रखी हैं, माटी की मूर्तें। ये मूर्तें न इनमें कोई खूबसूरती है न रंगीनी। तो इनके कहने का मतलब ये है कि हम गांवों के अंदर देखते होंगे कि बड़ या पीपल के पेड़ के नीचे कुछ बुजुर्ग लोग बैठे रहते हैं, तो वो जो व्यक्ति हैं उनको इसने माटी की मूर्तें कहा है, जिनमें खूबसूरती नहीं है, रंगीनी नहीं है, लेकिन बहुत कुछ है उसमें, सभ्यता है, संस्कृति है, जीवन संघर्ष है। उनके ऊपर इन्होंने ये रेखाचित्र संस्मरण जो है वो लिखे हैं। माटी की मूर्तें के चरित्र कथाओं के बारे में उन्होंने और भी बात लिखी है। ये लिखा है कि हजारीबाग सेंट्रल जेल के एकांत जीवन में, जब वो हजारीबाग सेंट्रल जेल में थे तब का उन्होंने ये लिखा है इसमें कि हजारीबाग सेंट्रल जेल के एकांत में अचानक मेरे गांव और मेरे ननिहाल के कुछ लोगों की सूरतें मेरी आंखों के सामने आकर नाचने लगी और कलम से चित्रण की याचना करने लगी। उनकी इस याचना में कुछ ऐसा जोर था कि अंततः यह माटी की मूर्तें तैयार होकर रही। यानी जब ये जेल में थे, हजारीबाग जेल में थे, तब इन्होंने इन बारह रेखा चित्रों का जो है वो चित्रण किया था, लिखे थे।
यानी गांव के और ननिहाल के कुछ व्यक्तियों के बारे में जो है वो इन्होंने ये रेखा चित्र लिखे हैं। बेनीपुरी, रामवृक्ष बेनीपुरी ने माटी की मूरतें संग्रह को कहानी नहीं जीवनी कहा है। ये प्रश्न आ सकता है कि इन्होंने रेखा चित्र कहानी नहीं कहा इनको, यानी इनमें कथाएं नहीं है, इनमें जीवनी है। जो बारह व्यक्ति हैं वो व्यक्ति हैं, सभी के सभी स्त्री पुरुष हैं और उनकी जीवनी जो है वो इसमें है। यह जीवनी इनके शब्दों में चलते फिरते आदमियों के शब्द चित्र हैं, ये इन्होंने कहा है। इन ये पहले तो ये कहा कि ये जो रेखा चित्र हैं ये कहानी नहीं जीवनी है उनकी, और फिर इन जीवनियों को शब्दों में कहा है कि इनके शब्दों में ये चलते फिरते आदमियों के शब्द चित्र हैं। रजिया शीर्षक में अब इनमें जो बारह है शामिल हैं उनमें कुछ एक एक लाइन में संक्षिप्त परिचय हमें यदि पता हो तो कुछ अलग हटके भी है इनमें। जैसे रजिया जो है उसमें रजिया एक चूड़ी हारिन है, तो हमें ऐसा पता हो तो प्रश्न आ सकता है कि भी रजिया जो है वो इसमें क्या है, तो एक चूड़ी हारिन है, उसके जीवन संघर्ष का इसमें चित्रण है। तो रजिया शीर्षक रेखा चित्र में रजिया एक चूड़ी हारिन है जिसके भोलापन, अलहड़पन एवं जीवन संघर्ष का चित्रण है। इसी तरह बलदेव सिंह शीर्षक में धार्मिक सद्भाव व हिंदू मुस्लिम एकता का चित्रण है। यानी बलदेव सिंह जो है वो उसमें धार्मिक सद्भाव है और हिंदू मुस्लिम एकता का चित्रण है। बलदेव जो है वो दुर्जय वीर है और उदार भी है। सुभान खान, सुभान खान जो है इसमें भी हिंदू मुस्लिम एकता का चित्रण जो है वो दिखाया गया है। भोजी रेखा चित्र में भारतीय ग्रामीण समाज में पारिवारिक एवं सामाजिक संबंधों की संवेदना जो है वो दिखाई गई है। इसके बाद में सूरज भैया, मंगर, रूपा की आजी, देव, बालगोबिन भक्त, परमेश्वर, बज्जू मामा, बुधिया में अद्वितीय चित्रण जो है वो इनका किया गया है। इनके व्यक्तित्व का शब्द चित्र जो है वो बहुत अच्छा खींचा गया है। इनमें से जैसे सूरज भैया जो है वो सूरज भैया एक जिंदा दिल इंसान दिखाया गया है। मंगर एक किसान है तो किसान जीवन का संघर्ष इसके अंदर दिखाया गया है। रूपा की आजी जो है वो इसमें रूपा की आजी का वर्णन है जिसकी आंखें बड़ी, बहुत बड़ी बड़ी आंखें बताई हैं जिनसे हर एक बच्चा देखे तो डर जाए, ऐसा चित्रण इसमें जगह जगह कर रखा है। देव जो है इसमें देव ऐसा चरित्र दिखाया गया है जो कभी झूठ नहीं बोलता है, हमेशा सत्य ही बोलता है। बालगोबिन भक्त को भक्ति ही दिखाया है, सन्यासी दिखाया है, कबीर पंथी दिखाया है।
कबीर पंथी दिखाया है, जो मृत्यु के ऊपर रोता नहीं है, हंसता है, गाता है, झूमता है और कहता है कि आज आत्मा का मिलन परमात्मा से हो गया। तो कबीरवादी जो है वो इसको दिखाया गया है। बज्जू मामा का बहुत सुंदर चित्रण इसमें किया गया है। परमेश्वर जो है वो परमेश्वर को आवारा दिखाया गया है, लेकिन एक ऐसा मस्त मौला व्यक्ति दिखाया गया है जो मरने के बाद में भी हर होली दिवाली को याद आता है। बुधिया जो है, बुधिया जो है वो एक महिला है। बुधिया एक महिला है जो अपने यौवन और वृद्धावस्था दोनों का ही इसमें चित्रण दिखाया हुआ है। इसमें यह दिखाया हुआ है कि जब वो यौवन में थी तो किस तरह से जो है वो बाल गोपाल जो है वो टकटकी लगाए उनको देखते रहते थे, और जब वो बुजुर्ग हो गई तो उसका चित्रण भी इसके अंदर जो है वो किया हुआ है। तो इस तरह से अद्वितीय चरित्र चित्रण जो है वो इनमें बारह इन पात्रों का किया हुआ है। बारह रेखा चित्र हैं। माटी की मूरतें उन्नीस सौ छियालीस में प्रकाशित जो है रामवृक्ष बेनीपुरी की एक बहुत ही अद्वितीय रचना है जो इकाई दस में शामिल है। फिर मिलेंगे किसी अच्छी रचना के साथ, तब तक के लिए बाय।